नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही यूट्यूब के पसंदीदा चैनल GO vlogs में। एक रियल मेल हथेली है, आप पुरुष जातक हैं, अभी बच्चे हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। हथेली का आकार अगर हम सामान्य दृष्टि से देखें, जो व्यक्ति हस्तरेखा नहीं भी देखना जानता है वो भी अगर हथेली में देखें तो इसका आकार ज़्यादातर जो है क्या बन रहा है, चौकोर ज़्यादा बन रहा है और आयताकार कम बन रहा है। इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा मेहनती होंगे, जीवन में कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा और ज़्यादातर उन कामों में सफलता मिलेगी जिनमें शारीरिक मेहनत की ज़रूरत ज़्यादा होती हो, शारीरिक परिश्रम की ज़रूरत ज़्यादा होती हो। ऐसे लोगों को ऐसी ही करियर में जो है सफलता मिलती है। तो ये दिखा रहा है जिसमें बहुत ज़्यादा मस्तिष्क से कार्य करने वाला हो या बोलने से ज़्यादा काम चलता हो, जैसे हम लोग हैं, तो ऐसे करियर में ज़्यादा सफलता नहीं दिखाई दे रही है। ठीक है ना। हाँ, दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व जरूर रहेगा, एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व जरूर बना रहेगा, इसका फायदा भी होगा आपको। दूसरी बात अगर हम देखते हैं, हथेली की रंगत बहुत खूबसूरत है। एक पॉजिटिव वाली किरणें, वेव्स जो हैं, ये छोड़ती हुई दिखाई दे रही है। तो इसका मतलब है कि भाग्य आपका बहुत अच्छा साथ देगा। सौभाग्यशालिता को ये दिखा रहा है कि भाग्य वास्तव में बहुत अच्छा साथ देगा और अपने जीवन काल में हर क्षण का आप आनंद भी लेंगे। अच्छी चीज दिखाई दे रही है। समय जीवन में एक ऐसा समय आएगा कि अचानक बहुत बड़ी तरक्की आपको मिलेगी। और जैसे मैंने हथेलियों का बहुत समय से अध्ययन कर रहा हूं, तो ये चिन्ह मैंने जिसकी हथेली में देखे हैं, ये बहुत एकदम सीधा उछाल देने वाला, तरक्की देने वाला समय जरूर आता है, लेकिन वो बयालीसवें वर्ष में आता है। पहले उसको देखते हैं, फिर अन्य ग्रहों को देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो ये अंगूठा है ना, थंब जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, और इस चीज को कहते हैं वीनस का माउंट। ये शुक्राचार्य जी हैं, दैत्य गुरु, और हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं, सेकंड ऋषि ग्रह है। दैत्य गुरु भले ही हैं, लेकिन ये भगवान शंकर के देवादिदेव महादेव के शिष्य हैं।
कालों के काल महाकाल के शिष्य हैं, तो इनकी महत्ता बहुत ज़्यादा है और ये अंगूठा इसी से प्रभावित है। अंगूठे में आप देखेंगे एक लकीर, दो लकीर और तीन लकीर, इस प्रकार से है। अब ये बना रही है एक कट, दो कट और तीन कट, तीन कट बना रही है। इसका मतलब है कि आपको जीवन काल के चालीसवें वर्ष के बाद अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। निर्धन नहीं रहेंगे उसके बाद, गरीब नहीं होंगे। वैसे जीवन में निर्धनता, गरीबता आपकी आएगी नहीं, लेकिन जब आप तरक्की बहुत बड़ी पा लेंगे ना, तरक्की की सीमा को तय कर रहे होंगे ना, तो आपके अंदर अभिमान का पुट बहुत ज़्यादा आ जाएगा, ईगो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ जाएगी। तो क्या करना है, इससे आपको संभल कर रहना है, क्योंकि साथ साथ में आप धार्मिक भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। धर्म और कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान और पुण्य से संबंधित चीज़ों में ये अच्छा दिखा रहा है और धन के लिए आपका अंगूठा बहुत अच्छा है। व्यवसाय इत्यादि चीज़ों को दिखा रहा है और जीवन में अगर व्यवसाय करेंगे, आप व्यापार करेंगे, बिजनेस करेंगे, तो विशेष सफलता आपको जीवन में प्राप्त होगी। ये आपका अंगूठा स्पष्ट तरीके से दिखा रहा है। यहाँ पे नौकरी और खासकर सरकारी नौकरी की संभावना बहुत कम दिखाई दे रही है, लेकिन करना चाहते हैं तो फोकस बढ़ाइएगा, अपनी एकाग्रता बढ़ाइएगा, तब जाके आपको उसमें सफलता मिलेगी। लेकिन फिर भी आप जो है बाद में नौकरी भी करेंगे तो भी व्यापार में आएंगे, व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करेंगे और व्यापार के कारण आप अपने जीवन काल में जाने जाएंगे, आपकी पहचान बनेगी। ये आपकी हथेली बता रही है। एक चीज देखिएगा आप और थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि देखिएगा जो ये लकीर होती है ना, ये पूरी हथेली को लगभग ये पार कर रही है आपकी। ये लकीर होती है, ये परिचायक है बुद्धि की, विवेक की, ठीक है ना। तो ये आपकी बुद्धि को, आपके विवेक को बताता है, बता रहा है ये ये तो बहुत सुंदर है। ये बता रहा है कि आपका जो बौद्धिक स्तर है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। एक विवेकशील व्यक्तित्व के मालिक होंगे आप।
अपने जीवन काल में हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहेंगे, जीवन काल के लिए कुछ ना कुछ योजनाएँ बनाते रहेंगे और मस्तिष्क से कार्य करने वाला व्यक्तित्व आपका होगा और मेहनत करेंगे तो निश्चित ही आपको जो है नौकरी पाने में सफलता भी हासिल होगी। लेकिन प्रायः बहुत ज़्यादा सोचने वाले भी रहेंगे और ज़्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहेंगे। आपका जो मन है ना वो एकाग्रचित कम हो पाएगा, लेकिन श्रेष्ठ सफलता भी हासिल करेंगे। लेकिन आपका मन बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा, ये भी आपकी हथेली यहाँ पे बता रही है। दूसरी बात यहाँ पे देखें तो आपकी हथेली में जो ये बीच का हिस्सा है बहुत ज़्यादा फूल गया है। यहाँ पे नाड़ी रेखाएँ बहुत ज़्यादा इनको काट रही है। यहाँ पे शुक्र का भाग बहुत ज़्यादा उभर गया है और हथेली में हस्तरेखा में अति वर्जित होता है, अति ठीक नहीं माना जाता है। तो ये अति रूप में उभरे हैं और रेखाएँ काट रही हैं, नाड़ी रेखाएँ। राहु का प्रभाव है। पितृदोष आपकी हथेली में साफ तरह से दिखाई दे रहा है। आप कहीं ना कहीं सब कुछ होते हुए भी परिवार में बाहर से कैसे भी दिखें, लेकिन अंदर से दबे हुए दिखाई दे रहे हैं। सब कुछ होते हुए भी एक तरह से पूरी तरह से पूर्ण रूप में नहीं दिख रहा कुछ भी। शनि उभरा हुआ है, शुक्र उभरा हुआ है, नाड़ी रेखाएँ काट रही है, ये पितृदोष को दिखाता है, ठीक है ना। और इसका असर जड़ पे ही पड़ता है, आने वाली पीढ़ियों पे पड़ता है और पितृदोष सात पीढ़ियों तक बना रहता है। तो शनि जब उभर जाता है तो कई बार व्यक्ति जो है बेवजह की चिंता करने वाला हो जाता है, ठीक है ना। और थोड़ा हल्का कभी-कभी चिड़चिड़ा स्वभाव रहेगा, कभी-कभी एकांत प्रिय ज्यादा पसंद रहेगा और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है ये ज़्यादा बढ़ जाता है तो समझ में नहीं आएगा क्या सोच रहा है, लेकिन ये तब होगा जब ये अत्यधिक बढ़ जाएगा, अभी नहीं है। अगर पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो व्यक्ति पढ़ाई लिखाई में बहुत माहिर होता है, उसका ध्यान एकदम पढ़ाई लिखाई में रहता है, एकांत रहता है, बहुत ज़्यादा किसी से घुलना मिलना, किसी से बहुत ज़्यादा बातें करना, ऐसा व्यक्ति नहीं। अपना एकांत बैठा, अपना एकांत पढ़ाई में लग गया, तो ये चीज़ अच्छी है शनि की। लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंता जरूर रहेगी, कभी-कभी थोड़ा सा चिड़चिड़ापन जरूर रहेगा और एकांतपन ज़्यादा पसंद रहेगा, ये आपकी हथेली दिखा रही है। लेकिन जब सफलता पाएँगे तो बहुत बड़ी किस्म की पाएँगे, ये भी दिख रहा है। हाँ, शुक्र का पर्वत ये स्त्री कारक ग्रह है। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना, सुंदर होना जरूरी होता है, इसका बैलेंस अवस्था में होना जरूरी होता है। यहाँ पे थोड़ा अतिबली है ये। जब अतिबली ये होता है तो ये स्त्री कारक ग्रह है, मैरिटल लाइफ का मालिक है, तो शादी होने में देरी को दिखाता है, ठीक है ना। दाम्पत्य जीवन का जो सुख है वो सुख व्यक्ति को देर से मिलता है। मानी ऐसे लोगों की जो शादी होती है ज़्यादातर 26वें वर्ष से लेके 28वें वर्ष के बीच में होती है। लेकिन ये ढैया में बैठा है, केवल ढाई वर्षों में ये अपनी स्थिति में आ जाएगा। तो इसके लिए मैं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, उसी तरह से करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। क्योंकि ये जब इस प्रकार से रहता है तो क्या होता है, चाहे आप पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, नौकरी का के लिए मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी उसका पूरी तरह से फल नहीं मिलता है। लाख प्रयास करने पर भी, सारे साधन होने के बावजूद भी क्या होता है कि वास्तविक सुख की प्राप्ति नहीं होती है। तो शुक्र यहाँ पे चाहे धन का मामला हो, चाहे सुख का मामला हो, चाहे जो है किसी भी प्रकार का मामला हो, इस चीज़ को दबा रहा है। सारी चीज़ होने के बावजूद भी, सभी चीज़ें ठीक होने के बावजूद भी उस प्रकार का रास्ता कब मिलेगा? जब पितृदोष खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया और दिव्य सूर्य क्रिया का सहारा जरूर लेना है। और ये जो लकीरें हैं ये प्रभाव डालती हैं जीवन पे। सबसे पहला प्रभाव इनका मन और मस्तिष्क पे पड़ता है। जब ये लकीरें होती हैं तो मन में उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, कन्फ्यूजन की स्थिति पैदा करती है और निर्णय लेने की क्षमता में असर डालती है। व्यक्ति सही से निर्णय नहीं ले पाता है कि मुझे करना क्या चाहिए, मुझे किस तरफ जाना चाहिए, और निर्णय ले भी लेता है तो ज़्यादातर इनके निर्णय गलत साबित हो जाते हैं और जीवन में उसका भुगतान करना पड़ता है। दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। ये रेखाएं हो तो व्यक्ति आर्थिक रूप से बीमार होने बैठ जाता है, दरिद्रता की ओर जाने बैठ जाता है और हथेली में कितना भी पैसा आ जाए पैसा टिकता नहीं है। धन का संचय सही से नहीं कर पाता है, धन का प्रबंधन सही से नहीं कर पाता है, मैनेजमेंट नहीं कर पाता है। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें हल्के हल्के विकार आने बैठ जाते हैं। और जैसे जैसे रेखाएं बढ़ेंगी, जाल बनता जाएगा, वैसे वैसे वो विकार प्रबल होते हैं।
और चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है। व्यक्ति या तो रिश्तों का सामंजस्य नहीं बिठा पाता है, या रिश्ते बन नहीं पाते हैं, या रिश्तों का पूरा जो सुख है वो व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता है। और पांचवा इसका प्रभाव आपकी डेवलपमेंट, आपकी प्रोग्रेस पर पड़ता है। कहीं ना कहीं जो आपकी डेवलपमेंट है, आपकी प्रोग्रेस है, उसमें हल्की बाधाएँ आनी बैठ जाती हैं, अड़चने आनी बैठ जाती हैं, सफलता के स्तर को ये घटाती हैं। अब ऐसा नहीं है कि इतनी सारी चीज़ है तो कुछ नहीं है, नहीं, बहुत कुछ है, सब कुछ ठीक है। क्या करना है? एक वनस्पति स्नान करना है आपको, जिसको प्राकृतिक क्रिया कहते हैं। अब वो 11 दिन का होता है, वो मैं आपको दूँगा, निश्चित करिएगा। उसके बाद दिव्य योग ध्यान क्रिया, वैदिक सूर्य क्रिया, ये तीन चीजें जरूर करिएगा, निश्चित ही आपको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी और जीवन बड़ा सुखमय गुजरेगा। तो ये चीज़ें आपको करनी जरूर है। ये चीज़ें जो नेगेटिव प्रभाव डाल रही हैं, इन चीज़ों को ख़त्म करना है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आपकी हथेली को देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली हल्के रूप में झुकी हुई है मिडिल फिंगर की तरफ। निश्चित रूप से धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर हैं और हमेशा बनी रहेंगी। अपने आराध्य के प्रति समर्पण ज़्यादा रहेगा, समर्पित रहेंगे और जीवन में कैसी भी परिस्थिति आ जाए ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा, विश्वास उठेगा नहीं। दूसरी बात, दिल के किसी खूबसूरत कोने में एक सुंदर सी दयावान व्यक्तित्व आपके दिल के कोने में बैठेगा। जो निष्ठुरता है, जो क्रूरता है, जो खड़ूसपन है, वो आप पे हावी नहीं होगा, आपको नहीं छू पाएगा और जीवन में इसका फायदा अच्छा होगा। दूसरी बात, यहाँ पे अगर हम देखें तो आपकी जो भाग्य स्थान की उंगली है, मिडिल फिंगर, मिडिल फिंगर मतलब बीच की फिंगर, मध्यमा, ये बृहस्पति की उंगली की तरफ, तर्जनी की उंगली की तरफ, इंडेक्स की फिंगर की तरफ झुक रही है। इसका मतलब है कि क्या होगा, बृहस्पति के कारण अगर आप थोड़ा मेहनत ज़्यादा करते हैं, एकाग्रता बढ़ाते हैं, तो ऐसी नौकरी प्राप्त होगी जिसमें मस्तिष्क से कार्य करना हो, बैठ के कार्य करना हो, जिसमें मान प्रतिष्ठा हो, सम्मान की दृष्टि से व्यक्ति को देखा जाए। बहुत अच्छे योग है, लेकिन उन योगों को प्राप्त करने के लिए क्या करना है, आपने वनस्पति स्नान दूँगा, उसको करना है प्राकृतिक क्रिया, वैदिक दिव्य सूर्य क्रिया, वैदिक दिव्य योग ध्यान क्रिया, ये चीजें करनी है। और भगवान शंकर की विधिवत तरीके से पूजा करनी है, निश्चित ही बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। दूसरी बात, ये सही अनुपात में खड़ी है, मिडिल की फिंगर शनि की उंगली सही अनुपात में खड़ी है, तो आने वाले समय में लगभग दो ढाई वर्षों के बाद आप देखेंगे आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छे रूप में उभर कर आएगी। उसके साथ साथ आध्यात्मिक क्षमता भी उभर कर आएगी और ऐसा लगेगा कि भाग्य का बहुत अच्छा साथ मिल रहा है। स्वाभिमानी होंगे, विवेकी होंगे, औरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व रहेगा, एक अच्छा खासा नॉलेजेबल व्यक्तित्व भी रहेगा और भाग्यवान भी रहेंगे। बहुत सुंदर यहाँ पे मिडिल की फिंगर दिखाई दे रही है। नेचुरल रूप में शनि का अच्छा प्रभाव दे रहा है। दूसरी बात देखेंगे, सूर्य की उंगली जिसे रिंग फिंगर कहते हैं अंग्रेजी में, रिंग फिंगर क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे रिंग पहनी जाती है, अंगूठी पहनी जाती है, इसलिए इसको रिंग फिंगर कहते हैं। वैसे इसको जो है अनामिका कहते हैं संस्कृत में, ठीक है ना, और घर में कर उंगली कहते हैं। तो इसको जो है ये पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की चाह हमेशा बनी रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह भी बहुत अच्छे रूप में बनी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो जो बृहस्पति की उंगली है उससे बड़ी है आपकी सूर्य की उंगली और मिडिल फिंगर से छोटी है। सूर्य के जो नैसर्गिक गुण हैं वो अच्छे हैं आपके अंदर और पूरी जिंदगी में रहेंगे। क्या गुण रहेंगे? रिस्क लेने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी और अगर उस रिस्क लेने में, चीज़ों में जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की क्षमता भी आपके अंदर अच्छी रहेगी, जिसे हिम्मती स्वभाव कहते हैं। और हमारा हस्तरेखा का जो शास्त्र है पौराणिक, वो कहता है अगर आपकी सूर्य की उंगली बड़ी हो, क्षणिक भी थोड़ा सा भी बड़ी हो बृहस्पति की उंगली से और मिडिल की फिंगर से, शनि की उंगली से छोटी हो जैसे आपकी है, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में निश्चित ही यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान पद प्रतिष्ठा पाने वाले होंगे, यश पाने वाले होंगे, फेम पाने वाले होंगे और सफल होंगे, ये उंगली बता रही है। दूसरी बात अगर हम देखें, इसको मिटा लेते हैं, सबसे छोटी उंगली जिसे कनिष्ठिका कहते हैं संस्कृत में और लिटिल फिंगर कहते हैं अंग्रेजी में, ये पूरी तरह से झुक रखी है। किसकी तरफ झुकी हुई है? यहाँ पे रिंग फिंगर की तरफ, सूर्य की उंगली की तरफ। तो धन कमाने की ललक भी आपके अंदर जबरदस्त बनी रहेगी और इसका आपको फायदा भी होगा। लेकिन यहाँ पे देखेंगे ये इसके इस पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, धन के संचय में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में, कम्युनिकेशन स्किल्स में कमी भी बनी रहेगी। इस कमी को दूर करने के लिए क्या करना है आपने? यहाँ तक नाखून बढ़ाना है। अपने नाखून बढ़ाएँगे तो अच्छे परिणाम मिलेंगे। अब देखो ये उंगली कहाँ झुक रखी है, इसकी तरफ, ये कहाँ झुक रही है इसकी तरफ, और ये कहाँ झुक रही है इसकी तरफ। मानी सभी उंगलियों का जो झुकाव है यहाँ पे बृहस्पति की उंगली की तरफ है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व रहेगा, आपकी सोच बड़ी स्वतंत्र रहेगी, लेकिन क्या दूसरों पर क्या करने की, अधिकार करने की आकांक्षा बनी रहेगी। मानी लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर जबरदस्त रहेगी, क्योंकि बृहस्पति से ये अन्य उंगलियाँ प्रभावित हो रहे हैं, तो लीडरशिप की क्वालिटी रहेगी और स्वच्छंद विचारधारा बनी रहेगी। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी, सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा, लेकिन जल्दबाजी में कभी भी कोई कार्य न करें, नुकसानदेह साबित होगा। हृदय की लकीर देखें तो हल्के रूप में इस तरह से जा रही है। इसमें देवगुरु बृहस्पति का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है, तो महत्वाकांक्षा बहुत अच्छी रहेगी, आप महत्वाकांक्षी रहेंगे, सोच हमेशा आगे बढ़ने की रहेगी, इच्छा अच्छे स्तर तक पहुँचने की रहेगी और इसके लिए मेहनत भी करेंगे, परिश्रम भी करेंगे, जो भी आपसे हो जाए करेंगे। जीवन की रेखा इस तरह से जारी है पीछे की तरफ, परिवार के प्रति समर्पण की भावना भी रहेगी। करियर और धन की रेखा इस तरह से आ रही है, लेकिन बहुत सारी जो है रेखाएँ काट रही हैं। फिलहाल अगर करियर और धन की रेखा के हिसाब से देखें तो जो आपका करियर है, जो धन है, उसमें अभी स्टेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, दिव्य योग ध्यान, दिव्य सूर्य क्रिया आपको जरूर करनी है। शुक्र के बारे में हमने बता दिया है आपको कि क्या है, ज़्यादा बली है। और निम्न मंगल अगर देखें तो निम्न मंगल थोड़ा कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति और निर्णय लेने की क्षमता में असर डालता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन उच्च मंगल अगर हम देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा।
यहाँ पे एक दो लकीरें नीचे की ओर जाती हुई दिखाई दे रही, बहुत शानदार स्थिति की है ये। अध्यात्म के गुणों को देती हुई दिख रही है, अच्छे फल देगी आने वाले समय में, सौभाग्य में वृद्धि होगी। आपका बृहस्पति सुंदर स्थिति में है, अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहा है, श्रेष्ठ व्यक्तित्व है। स्वयं तो उन्नति करेंगे ही अपने जीवन काल में, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नत करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी बनेंगे, लेकिन स्वाभिमानी होंगे। हाँ, अगर अच्छी पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दिया, सही रास्ते पे चलने की कोशिश की तो नॉलेज बहुत अच्छा रहेगा, न्यायप्रिय व्यक्तित्व रहेगा, अपनी बातों का निर्वहन करने वाले रहेंगे और दूसरों की मदद करने की भावना भी रहेगी और धार्मिक भावनाएँ भी बड़ी मात्रा में रहेंगी। और बृहस्पति इस प्रकार से पुष्ट और सुंदर है कि नॉलेज तो अच्छा रहेगा, लेकिन साथ साथ में आत्मज्ञान भी बहुत अच्छा रहेगा। इस बृहस्पति की वजह से आपको मान सम्मान भी बहुत अच्छा मिलेगा और जीवन में अच्छा खासा सम्मान मिलेगा, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, सम्मान अच्छा मिलेगा। समस्याएँ सबके जीवन में आती हैं, ये नहीं कहूँगा आपके जीवन में नहीं आएगी, आएगी, लेकिन वो जिस प्रकार से आई थी उसी प्रकार से चली भी जाएँगी, कोई अनिष्ट नहीं कर पाएँगे जीवन में। और देखिएगा, कुछ खास क्षेत्र हैं, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर काम करने की सोचेंगे या सोच रहे हैं तो कामयाबी अच्छी मिलेगी, चाहे सरकारी क्षेत्र हो चाहे प्राइवेट में हो, लेकिन इन क्षेत्रों में बृहस्पति की वजह से कामयाबी आपको अच्छी मिलेगी। तो ज़्यादा प्रयास करें, निश्चित ही सफल होंगे। शनि के बारे में हमने बता दिया है। अब सूर्य की स्थिति देखें, सूर्य हल्का कमजोर है तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसको जरूर करेगा, निश्चित ही लाभ होगा। बुध बहुत अच्छा है, आने वाले समय में वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले रहेंगे और अपने जीवन काल में यदि योजना बनाकर चलेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। और कोशिश करें जो भी कार्य आप प्रारंभ करते हैं उसे पूरा अवश्य करेंगे, बीच में अधूरा नहीं छोड़ेंगे तो जीवन में ज़्यादा फायदा होगा। वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहने वाली है, तन की सुंदरता भी बन बढ़ेगी और साथ साथ में अगर देखा जाए तो मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे, सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगे और व्यापारिक बुद्धि भी अच्छी खासी आपके अंदर आएगी।
चंद्रमा आपका बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी स्थिति में आ रहा है। मानसिक रूप से मजबूत रहने वाले हैं। कॉन्फिडेंस लेवल आपका अच्छा खासा रहेगा चंद्रमा की वजह से। और शरीर में कभी कभार अगर कोई समस्या आ भी जाए तो भी आपका मन मजबूत रहेगा, अच्छा रहेगा। और जब चंद्रमा मजबूत स्थिति में पूरी तरह से आ जाएगा तो पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर आपका ठीक रहेगा। धीरे धीरे आपके शरीर का हार्मोनल सिस्टम बढ़िया हो जाएगा, क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे और कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और जीवन में महिलाओं का सहयोग भी ठीक मिलेगा। तो देखा जाए, मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।